डियारफ्रेंड्स सुड़े आपका स्वागत परता हूं आज मैं आपके लिए पास्ट अनले स्टेंस बताने जा रहा हूं और। और आपको बहुत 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 पसंद आने वाला है यह और यदि आपने इसको पूरा देखा तो आपको इस से डिलेटेड टोटल डाउट्स क्लियर हो जाएंगे तो दोस्तों यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आता है तो हमारे इस वीडियो को लाइक शेर और यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर वेल आइकोन जरू कट एक वीडियो में नॉटिकेशन आपके दले पहुंच सके तो फ्रैंस पाश्ठ कंटूर्ट्ज स्टमस पाश्ठ कंटूर्ट ने स्टेंश इसको सब्सक्राैक भूत्त halves है पहचान रहाथा रही थी कथे इसकी पहचान होगी इस सेंटेंस के अंध में रहा था रही ठी रहे थे आता है इसका मेंस वह पाष्ट गंटुमिय स्टेंस है अब पाष्ट को बनाने के लिए और अफेमीड़ से जब आप इसके बनाते हो इनस आधरणवाकी जब बनाते हो तो इस ट्रक्ट्राब सब जब टनरा सब्जेक्ट मुंस कि कि एंजी यानि कि वर्व के फ़र्ट पर में जब आप आए एंजी लगा देते हैं तो वह ऊको फॉर्ट ऑंग गाता है जाता है पर आपके साथ डिर्शन गोई आप लोगा कीरें और होगा है यांब आपको दिख रहें यहां पर हzemक थे मैंने सब्जेक्ट साइट में दिखे हुगे हैं वी यू दे एंड प्लूरा नंबर के साथ वर्पिंग वर्विज होगा और ही शी इट सिंगुलर नंबर निस एनी नेम और आई इनके साथ वाज हल्पिंग वर्विज होना है मीनिंग सभी को इसका पहले बता दिया फिर से अधिक लोगों के लिए कि ही वहप्रुष के लिए वह स्थी के लिए इट निदेशी वश्थ मों की लोगा सिंगुलर नंबर एनी सिंगुलर नेम के लिए आई मैं अब हम देखते हैं दोस्तों इसका स्फेंटेंस जब बनाते तो इस ईट्चंब्वर लेते हैं अब में इस या गाना गा रहा है कि मैं गाना गा रहा था अब में गाना गार हा था इसको आप देखें इससे आपको पता लग जाएगा लाश्क में गाहा था दिया है मिल्स यह आपका पाश्ट कंदिने से बिलोंग करता है और यह English में यह आप पेचानते तो में ब्याति है जब से पहले हम देखते हैं सभ्जेक्ट मैं के लिए हूगा आई हैल्पिंग बार आई के सांती जोगा वाज आई वाज वीफोर गा यहां गा रहा है तो गाने के लिए आएगा सिंग लेकिन फोर्थ फॉर्म चाहिए तो आप लगाते इसमें आई एंग आई वाज बोईंग स्वरी आई वाज सिंगिंग अस्वंग मैं गाना रहा था यहती दोस्तों इसी के अब सब के सांथा आप बनाते वह हुआ उंग हहाँ और यह सिंगिंग स्वर सांग तो आप इसमूला नमबर के लिए तो राम गाना गा रहा था राम वाग वाग संग मैं गाना गा रहा था आई-बर शिंगे युज़ा सॉंग बनाई दिया मैं आप देखते हैं इस साइट वी का युज़ करते हम गाना गा रहे थे तो वी में लेकिन वर्ण आप गाना गा रहे थे तो निगेटिब बनाने के लिए सेंटेस्त कर तो ने घाना नहीं गा रहा है सपोस्ट सेंटेस आया मैं गाना नहीं गा रहा था मैं गाना नहीं गाना इसको ट्राइब करते हैं तो आपको ओनली चेंज क्या करना है है पिन बाद के बाद मौट कर दो आपका सेंटेस बन जाएगा सब्सक्राइब गता यहां पर आप इसका सवाट फाव इंप यह सकते हैं तो वाजन्ट आई वाजन्ट सिंगिंग आ सब्सक्राइब साथ निकेटिव बनाएंगे वह गाना नहीं गारा था है वहाँ गाना नहीं गा रहा था, बना ही दिया मने, आप देखते हैं, हम गाना नहीं गा रहे थे, आप गाना नहीं गा रहे थे, लिह रンタ शोंब, वहारा नहीं गा रहे थे भी, गीता गाना नहीं गा रही ही थिख dante geeta वरंट thinking a song, या, jetha गीता वरनान शीलिगण सवाँ अब हम देखते हैं, इ cel video इन री उन प्रनेड, पेपर में आप इसको चेंज करते हैं तो इंटोगेटिव बनाने के लिए इंटो बगटिव मैंने आपको बताले के तो टायब की करें होंगा है यहां पर इंटोगेटिव रहते हैं तो इसे लोट उनारी न रूट इंटोगेटीव मत 127 लूट का इंट्रॉगर्टेवि यहालिए कि जब आप हेल्पिंग रख देते तो यह सहओ डाम करता है को होगा यहां पाव है अधर सब्जेट प्लस वीफोर प्लस अबजेट और जिव इसी को आप इंट्रोगेटिव मैं गरते हैं तो हैल्पिंग बड़ के बाद लगा देते हैं और डव्य इंपों के लिए आपको डव्य वर्ड पहले रखना है इसके बाद हैं यह देन सब्जेक्ट अब सेंटेंस बनाते हैं सपोल मैंने वोले क्या मैं गाना गा रहा था जब सेंटेंस की शुरुवात होती है क्या से क्या मैं गाना गा रहा था गार रहा था तो यह बना जिसका आंसर यह यह न मैं होगा और यह नहीं जब से पूंचा जया क्या मैं पढ़ा रहा था तो आपका डाय connection क्या हो रहा हो तो अब बोलोगे यह नहीं पढ़ा रहा हो तो इसको जब ठ्रांसलेट करते नसобщ परको सिर्प हैल्पिंगा अब सब्जेक्ट की एकोर्डिंग जो हैल्पिंग बर्बाती है उसको शुरू में रखना है तो वह आपके क्या का काम करेगी बाकि सिंपर तो आपको करना किया कि आई के सांथ वाज का उज़ता है इसलिए हम यहां पर बनाएंगे वाज सब्सक्राइं जो है तो आपका सेंटेंस त्यार हो गया यह आपका वंगे प्सेंद जिसका आंसर होगा यह सक्कीन के आप बना सक्षाचम तो वाज ही सिंगिंगा सोंग, क्या वह गाना गा रही थी, वाज शी सिंगिंगा सोंग, क्या राम गाना गा रहा था, वाज राम सिंगिंगा सोंग, क्या में गाना गा रहा था, वाज आई सिंगिंगा सोंग, क्या हम गाना गा रहे थे, वर वी सिंगिंगा सोंग, क्या आप स्याम सिंगिंगा स्व इस तरीके से हैं यह बन जाता है ग्व Ne عu nut के बार अब चली और गार देंख क्या मैं गाणा नहीं गा रहा? भीना दो ओकिंगा सग्षिख या फिर आप इसका स्वॉट फर्म वॉज के साथ जब नौट लगाते तो सब्धफर्म उतार वॉज़ंट सुरु में लगाते तो आई के बाद वज नोट सिंगीगा जोंग क्या समया नहीं आउए सभा यूह बहुत आंगे और शन्य लापन आंप वॉज नोट सिंगी आँड है यूह खार रहा हैं वहते सriage में का नहीं का रहा है दिल्ला तरॉ तोडलो स्टूडानेस इसे इंडिरटिव निकेटिव क्लियर हो गया होगा अब हम बनाते हैं डवू-एक इन टॉके 5 जब डबू-मूएच इन टॉके इसको आप इनफरमिशन टाइप इंट्र गलिटिव कहते हैं इनफरमीशन होता है उसमें कुछ डब्ली एच वर्ड का आपको पता होना चाहिए तो डब्ली एच वर्ड में सपोज मैंने यहां दिया वाट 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 मिन्स हो गया क्या कि विया कि कहाँ कि वेन कि कव कि वाई तो कैसे इस तरह से सभी तो डब्ली एच वर्ड मैंने इसमें नहीं बता है इस पर मैं अलग से वीडियो बना दूरा लेकिन अभी फ्ला इनका यूज आपको बताने जा रहा हूं इसलिए मैंने कुछ वर्ड आपको लिए आप सपोर्स सेंटर्स आप तो बनाना है कि वह क्या कर रहा था वह क्या कर रहा था तो ध्यान दें किया जब बीच में आता है तो hopeless क्या के लिए काम कर देगा लेकिन क्या से सेंटर्रीं का क्या मैं गाना गा रहा था तो helping वर्प आगे रख देते हैं तो क्या का काम करती है अभी मैं क्या कर रहा था वह क्या कर रहा था जब क्या बीच में आता तो उसके लिए डबुएच वर्ड का इंच करना होता है और फाराइं एंफॉर्मिशन देना होती है इसलिए उसको हम ड्व रहण गया इनफॉर्मीशन चस्वां क्या कर रहा था कोकि रहा था तो इसके लिए आकको क्या करना है जब सबसे पहले है यहां पर रख दिया वाज वाज ही वाज ही दूइंग वाज ही दूइंग वाज ही दूइंग यहां पर बन गया अब क्या बोला है यहां पर वाज और लगा दें तो व्लेयं बन जाएगा वाज ही दूइंग वह क्या कर रहा था यह क्या कर रहा था कंशित you doing वह क्या कर रहा था यह धो गया वह क्या कर रही थी what was she doing कर घुब तरह रहा था what was driving हम क्या कर रहे थे what were prin बच्चे क्या कर रहे थे तो ओड वर चिल्डरन दूइन इस तरीके सामने वाट का इंच किया वेर के लिए आप सब को सेंटेस तीया वहाँ कहां पड़ रहा था तो अपको कहां के लिए प्लेस जब मेंसन करना होगा तो इसके लिए आपको करना क्या है वहाँ कहां पढ़ रहा था तो उसके लिए आप कहां के लिए वियर करेंगे और पहले सिंपल इंट्रोगेटिव बना करके आप बना सकते हैं अधालिक सब्सक्राइब कहां तो इसके लिए सबस ह enorme WH कहा के लिए व्याथ के साथ वाज लगे लाइस लिए ड्सक्राइब मौनिया रिदिंग है कि यदि रिदिंग अबकान ही दि और इस साब आप लगा सकते हो वह कहां पढ़ रहा था वह कह生ब कि अब सब्सक्राइब कि वहक कब पढ़ रहा था तो आपको सिर्फ और को चैंज कर दें यह के प्लेस्ट पर वेंग को अप्लाइब कर दें कि तो तो वन जाएगा वैन कि वैन वाज ही रिडिंग वैन वाज ही रिडिंग मींस वहक कब सब्हburst पढ़ रहा था ऐसे एकर दिया हो वहह वहाँ वहाँ क्यों जा रहा था वह वह वहक क्यों जा रहा Woo जा रहा था तो सजस्टर जाएगा आपका का कि वाए शीर्फ नहींटर वाज हो है वाज है तो यह का वाई के साथ हमने सेंटेंस बना दिया और और आगे दिखते हैं हम हाउ के साथ है दिया आप सेंटेंस बनाते हूं हाय operate data से दिया है और कि आप वहां कैसे जा रहे थे आप वहां किसे जा रहे थे है कि आप ऋक्र क्या से आप जा रहे थे तो कनका आपको कैसी शाओ आप चुकिए आप यू तो वर लगेगा हाव वर यू तो गुएंग हाव वर यू गुएंग देर आप वहाँ कैसे जा रहे थे इस तरीके से यह आपके डब वर्ड का भी जो जाएगा तो दोस्तों आई थिंक आपको यह किलियर हो गया होगा आसा करते हूं कि आपको हमारा वीडियो बहुत पसंद आया होगा और यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक शेर और यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर वैल आइकोन जरूर दोवारे जिससे हमारे दोवारा बनाएगे प्रत्य वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुँच सके